लाश अब खुद बताएगी उसकी मौत कब, कैसे और कितने बजे हुई है। लाश खुद बताएगी कि घड़ी का जो सुई का कांटा है कौन से सेकंड पर था जब उसकी मौत हुई है। फॉरेंसिक साइंस में आ, कहते हैं कि जिंदा इंसान कम बताता है और जो लाश है वो अपने बारे में ज़्यादा बताती है कि उसकी हत्या किसने और कैसे की है। लेकिन फॉरेंसिक साइंस में ही अब ये एक और ज़्यादा आगे बढ़ चुका है। अब साइंटिस्ट, जो तमाम दुनिया भर के जो साइंटिस्ट थे, वो सोच रहे थे कि एक लाश के साथ होता क्या है, एक लाश सड़ने के बाद उसकी हालत क्या होती है। अब जब इस पर रिसर्च किया जा रहा था तो यूनिवर्सिटी ऑफ कोलोराडो में छत्तीस लाशों पर एक्सपेरिमेंट किया गया। इन 36 लाशों को अलग-अलग जगह पर भेजा गया। गर्म वाले इलाके में भेजा गया, बरसात वाले इलाके में भेजा गया, ठंड वाले इलाके में भेजा गया। अब इनको भेजने के बाद इसमें जानवर भी थे, इंसान भी थे। इसके बाद आ, कई बार ऐसे देखा गया कि जो गर्म वाले इलाके हैं उसमें अगर बारिश हो जाए अचानक से, गर्मी और ठंड का जो बारिश होने का जो ठंड का मौसम हो जाता है हल्का सा, उस वाले मौसम में भी एक्सपेरिमेंट किया गया। तो तमाम 36 लाशों पर अलग-अलग जगहों पर ले जाकर अलग-अलग मौसम पर अलग-अलग जगह क्लाइमेट पर एक्सपेरिमेंट किया गया। फिर इस एक्सपेरिमेंट के बाद 21 दिनों तक इंतज़ार किया गया, देखा गया कि जो लाश है उसके साथ असल में होता क्या है। तो पता लगा कि जो, जो तमाम अलग-अलग इलाके हैं, जैसे मान लीजिए गर्म वाला इलाका है तो वहाँ पर कई जीवाणु रहते हैं, कीटाणु रहते हैं, कीड़े मकोड़े रहते हैं, वो लाश पर आकर बैठना शुरू कर देते हैं और लाश को सड़ाने में मदद भी करते हैं। इसी तरीके से ठंड वाले इलाके में भी कई ऐसे कीड़े मकोड़े हैं, बैक्टीरियाज हैं। रेगिस्तान वाला मान लीजिए इलाका हो गया, कोई बरसात वाला इलाका हो गया, तो वहाँ पर भी तमाम ऐसे कीड़े मकोड़े जो मदद करते हैं। अब इस एक्सपेरिमेंट में जो स्टडी करने के बाद ये पता लगा कि 20 ऐसे कीटाणु हैं, 20 ऐसे बैक्टीरिया हैं जो खास तौर पर इन तमाम बदले हुए इलाकों में ये 20 कीटाणु हमेशा सड़ी हुई लाशों पर या लाश पर जन्म लेते ही लेते हैं। और ये जो कीटाणु हैं तुरंत अगर किसी इंसान की मौत हो जाती है, उस की देखिए हमारा शरीर गर्म रहता है तो इसमें कीटाणुओं का पनप पाना मुश्किल होता है, लेकिन जैसे ही मरने के बाद लाश ठंडी पड़ना शुरू होती है तुरंत उसके बाद ही कीटाणु जन्म लेना शुरू कर देते हैं। 20 ऐसे कीटाणु जो अलग-अलग तरीके से जो हमारी जो शरीर को जो लाश होती है उसको सड़ाने में मदद करते हैं। तो ये जो कीटाणु हैं 20 अलग-अलग कीटाणु, ये इन पर स्टडी किया गया। पता लगा कि चाहे बरसात का मौसम हो, गर्मी का मौसम हो, ठंड का मौसम हो या गर्मी के मौसम में बरसात हो जाए तब भी, या रेगिस्तान वाला कोई एकदम भीषण गर्मी वाला इलाका हो, ये 20 कीटाणु हर जगह पनपते हैं, बड़े होते हैं और इनकी खुद की एक लाइफ साइकिल है।
जैसे मान लीजिए जो दही होते हैं, जब दही लोग बनाते हैं तो कहते हैं कि हल्के से गुनगुने पानी में या गुनगुने दूध में आ, आप थोड़ा सा जोड़न डाल दें दही का तो पाँच से छः घंटे में दही बन जाता है। तो इससे ये पता लगता है कि हल्का सा जो जो दही में जो कटा जो बैक्टीरिया रहते हैं, गुड बैक्टीरियाज रहते हैं, वो आपकी दही बनने में मदद करते हैं। तो जो लाइफ साइकिल है पाँच से छः घंटे में ये पूरा फैल जाएगा और पूरा जो दूध है वो दही बन जाएगा। तो इसी के आधार पर जो लाशें अलग अलग जगह पर भेजी गई थी उस पर इन्होंने जो टिश्यू था, जो इंसानी इंसान का जो स्किन रहता है उसके आसपास जो ज़मीनें थी, उन सबको स्टडी किया। पता लगा कि 20 बैक्टीरिया तुरंत जैसे किसी इंसान की डेथ होती है या जानवर की डेथ होती है, ये पनपना शुरू कर देते हैं। इसके बाद इनका एक लाइफ साइकिल चलता है जो 20 से 21 दिनों तक इनकी ज़िंदगी रहती है। उसके बाद ये उसको और बड़ा करते जाते हैं। तो इससे ये पता लग जाएगा कि मान लीजिए कभी कोई लाश मिलती भी है तो उस पर ये जो कीटाणु है जिस पर रिसर्च करके अब ये इनके बारे में पता लगाया गया कि ये कीटाणु सिर्फ और सिर्फ मरने के तुरंत बाद जन्म लेते हैं और इनका जो लाइफ साइकिल होता है ये पता लगाया जा सकता है कि ये कीटाणु कितने दिनों का है। मान लीजिए वो कीटाणु हो सकता है 24 से 25 दिन पुराना हो, तो इससे एग्जैक्ट दिन पता लग जाएगा 25 दिन पुराना है, प्लस कि वो जन्म के वक्त उसके कितने बजे जन्म हो। मान लीजिए 25 दिन पहले आ, किसी इंसान की हत्या हुई हो या उसकी डेथ हुई हो, तो 25 दिन पहले इस कीटाणु ने जन्म लिया होगा। तो जन्म कौन से घंटे लिया गया ये भी इसके बारे में जानकारी पता लग सकती है, क्योंकि बॉडी जैसी ठंडी होती है उसके बाद ही कीटाणु जन्म लेते हैं। तो फॉरेंसिक साइंस अब इस पर एक्सपर्टीज बनाकर जीनोम स्टडी कर कर माइक्रोबायोम पूरी स्टडी बना चुका है, वो पूरी लाइफ साइकिल जितने भी कीटाणु थे उसके बारे में पता कर चुका है। और इसी के आधार पर अब ये कहा जा रहा है कि कोई भी ना अगर ना बताए तो लाश अब खुद बताएगी कि उसकी मौत की समय क्या था, मौत का तरीका क्या था। मौत का तरीका फॉरेंसिक साइंस पहले ही पता लगा चुका है कि किस तरीके से किस इंसान की मौत हुई हो, धारदार हथियार से होती हो, चाकू से की गई हो, गोली मार के की गई हो। फॉरेंसिक साइंस इसमें पहले ही बहुत आगे है। और फॉरेंसिक साइंस के पास पहले दिक्कत ये थी कि वो लंबा टाइम फ्रेम देते थे। कहते थे कि मान लीजिए किसी की मौत आठ बजे से लेकर रात के ग्यारह बजे के बीच में ही हुई हो, मतलब चार से पाँच घंटे का अच्छा खासा गैप रहता था। अब इन कीटाणुओं की वजह से एग्जैक्ट टाइम पता लग सकता है। मान लीजिए आठ से ग्यारह नहीं, नौ बजकर पाँच मिनट से लेकर नौ बजकर पंद्रह मिनट के बीच में इसकी जो इंसान है उसकी हत्या की गई हो। मतलब जो पहले चार पाँच घंटे का गैप था, अब उसकी गैप को कम करके महज पाँच से दस मिनट का कर दिया गया है। तो इसलिए कह रहे हैं कि फॉरेंसिक साइंस ये सब चीज़ों में अब बहुत ज़्यादा आगे निकल चुका है।